हमारी जारी रहेगी, क्योंकि फर्स्ट वेव भारत ने देखी है, सेकंड वेव का भी हमने सामना किया है, कहर बरपाया कोरोना कोरोना ने। तो हम तीसरी लहर का सामना ना करें उससे पहले हमें क्या करने की जरूरत है, और जो नया वेरिएंट आया है कोरोना का बी एफ सेवन, ये कितना खतरनाक है और अभी से हमें कितना सावधान रहने की जरूरत है, इन सब पर बातचीत करने के लिए इस वक्त मेरे साथ एक और मेहमान जुड़ गए हैं, Ex director AIIMS doctor Randeep Guleria साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर स्वागत है। और पहला सवाल मेरा आपसे यही है कि बी एफ सेवन के बारे में भारत की जनता आपसे जानना चाहती है, क्या है ये, कितना खतरनाक है भारत के लिए अगर संक्रमण दर भारत की देखी जाए उसके हिसाब से?
नमस्कार जी।
सर
तो अभी तक जो भी डेटा है बी एफ डॉट सेवन के बारे में, वो हमें दो तीन चीज़ें स्पष्ट करता है। एक तो ये चीज़ कि ये जो नया वेरिएंट है ये बहुत इन्फेक्शियस है और बहुत जल्दी ये फैलता है। अगर हम इसकी आर नॉट की बात करें तो आर नॉट दस से अठारह के बीच में है। इसका ये मतलब कि एक व्यक्ति जो है दस से अठारह लोगों को संक्रमित करता है, उनको फैला, बीमारी फैलती है। तो अगर हम ओमिक्रॉन की बात करें तो इसका आर नॉट पाँच था, यानी कि एक व्यक्ति से पाँच लोगों को इन्फेक्शन होती थी। तो ऑलमोस्ट दो गुना ज़्यादा चांसेस हैं कि एक, एक इन्फेक्टेड पर्सन लोगों को इन्फेक्ट करेगा।
मतलब दस को कर सकता है।
दूसरा ये है कि ये जो न्यू वेरिएंट है, इट, इसका न्यू इम्यून दस लोगों को एक व्यक्ति इन्फेक्ट कर सकता है और इसमें इम्यून एस्केप मैकेनिज्म भी है कि ये जो इम्यूनिटी आपको मिली है उसको एस्केप कर सकता है, इवेड कर सकता है और इसके कारण आपको अगर पहले भी कोविड हुआ हुआ है या वैक्सीन लगी हुई है तो इन्फेक्शन हो सकता है। लेकिन इसमें जो पॉजिटिव चीज़ें हमारे देश के लिए हैं कि जिन लोगों को पहले इन्फेक्शन हुआ है या जिनकी इम्यूनिटी अच्छी है वैक्सीन के कारण, उनमें ज़्यादा सीवियर केसेस नहीं पाए जा रहे, हॉस्पिटलाइजेशन नहीं देखा जा रहा, डेथ नहीं देख-, देखी जा रही। तो ऑल्दो ये ज़्यादा जल्दी फैलता है, इम्यून एस्केप करके आपको ज़ुकाम, नज़ला, बुखार करेगा, लेकिन अभी ऐसा डेटा नहीं है कि इससे एडमिशन्स बढ़ेंगी, डेथ्स बढ़ेंगी या हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ेगी। लेकिन हमें पूरी तरह से सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि दो चीज़ें हैं। एक तो अगर केसेस बढ़ें तो उसको कैसे मैनेज करें, और दूसरा ये कि जब केसेस बढ़ते हैं और कुछ कुछ जैसे हम देख रहे हैं चाइना में बहुत ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, तो और नए म्यूटेंट्स आने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। इसलिए एग्रेसिव सर्वेलेंस करने की ज़रूरत है कि कोई भी नया वेरिएंट आए तो हम उसको जल्दी से पकड़ पाएँ और अपना एक्शन प्लान उसके लिए तैयार रखें।